हेलो स्टूडेंट्स, new NCERT से exercise 2.5 करेंगे। ये एक्सरसाइज बेस्ड है डेसिमल नंबर्स के डिवीजन के ऊपर। इसमें टोटल सिक्स क्वेश्चंस है, सारे के सारे क्वेश्चंस इसी वीडियो में हम कवर करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं पहले। फर्स्ट क्वेश्चन के सभी पार्ट्स के अंदर ये डिवीजन करनी है, एक डेसिमल नंबर को डिवाइड करना है एक होल नंबर से। फर्स्ट पार्ट देखिए, 0.4 डिवाइडेड बाय 2। अब यहाँ पे सबसे पहले ना हम इस डेसिमल नंबर का डेसिमल हटाकर इसको फ्रैक्शन फॉर्म में करेंगे। वो कैसे करते हैं, ये 0.4 लिखा हुआ है, यहाँ डेसिमल के बाद एक डिजिट है ना, तो मैं इसे सिर्फ 4 लिख सकता हूँ और डेसिमल हटाने के लिए इसके नीचे 10 लगा दूंगा। ये सिंपली डेसिमल हटाने का तरीका होता है। अगर डेसिमल के बाद एक डिजिट है तो नीचे आप 10 से डिवाइड कर दो, अगर दो डिजिट है तो फिर 100 से डिवाइड कर दो, ऐसे डेसिमल हट जाता है। इसके बाद ये जो डिवाइड है, इस डिवाइड का हम मल्टीप्लाई बना लेंगे और ये जो 2 लिखा हुआ है, 2 का रेसिप्रोकल होता है 1/2, इसके नीचे कुछ भी नहीं है ना, तो हम यहाँ 1 लगा सकते हैं, तो इसे हम 1/2 लिख सकते हैं। अब आपको याद आ रहा होगा जब हम डिवीज़न ऑफ फ्रैक्शंस कर रहे थे तो डिवीज़न ऑफ फ्रैक्शन के अंदर हम पहले फ्रैक्शन को सेम टू सेम रखते हैं और अगले वाला जो फ्रैक्शन होता है उसका रेसिप्रोकल कर लेते हैं। तो सेम उसी तरह से इनको भी हम करेंगे। तो डेसिमल हटा के इसको मैंने फ्रैक्शन नंबर बना लिया है और इस अगले वाले नंबर को, होल नंबर को भी मैंने यहाँ पे फ्रैक्शन नंबर बना लिया है। अब मल्टीप्लाई हम इसमें करेंगे तो अगर कुछ नंबर कट रहा है ऊपर नीचे तो वो हम काट लेंगे। 4 और 2 यहाँ कट रहा है, 2 वन ज़ार टू होता है, 2 टू ज़ार फोर होता है, ऊपर ऊपर में 2 वन ज़ार टू हो गया और नीचे में ये 10 हो गया। अब 2 को 10 से डिवाइड करेंगे, यानी अगर नीचे 10 से डिवाइड हो रहा है तो हम इसे डेसिमल फॉर्म में लिख सकते हैं। यहाँ नीचे एक ज़ीरो है ना, 10 से डिवाइड हो रहा है, तो इस 2 में पीछे से एक डिजिट छोड़कर हम डेसिमल लगा देंगे, तो ये पॉइंट टू बन गया। पॉइंट को हम खाली नहीं छोड़ते हैं तो यहाँ पे ज़ीरो लगा लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पहले डेसिमल को फ्रैक्शन बनाया और फिर फ्रैक्शंस की मल्टीप्लिकेशन की तरह से मैंने इसको सॉल्व कर दिया और फ्रैक्शन से फिर इसको डेसिमल फॉर्म में आंसर भी लिख दिया। बाकी क्वेश्चन जब सब करेंगे तो आपको और प्रैक्टिस हो जाएगी। सेकंड पार्ट देखिए, 0.35 को डिवाइड करना है 5 से, तो पहले इस डेसिमल नंबर को मैं फ्रैक्शन नंबर बना लेता हूँ। यहाँ पे नंबर है 35 और पॉइंट के बाद दो डिजिट है तो इसको नीचे 100 लगाना पड़ेगा। अब डिवाइड का मैं मल्टीप्लाई बना लूंगा और 5 का रेसिप्रोकल कर लूंगा तो ये 1/5 हो जाएगा। अब सिंपली एक फ्रैक्शंस का मल्टीप्लिकेशन का क्वेश्चन बन गया है। अब कुछ नंबर कट रहा है तो काट लेते हैं। 35 और 5 कटता हुआ दिख रहा है मेरे को यहाँ पे, 5 वन ज़ार फाइव होता है, 5 सेवन ज़ार थर्टी फाइव होता है। अब तो कुछ नहीं कट रहा, तो सेवन इंटू वन ऊपर में हो गया 7 और नीचे हंड्रेड इंटू वन नीचे हो गया 100। 7 को 100 से डिवाइड करेंगे तो जो डेसिमल है दो प्लेस राइट से सेवन और दो प्लेस राइट से एक प्लेस, एक प्लेस की कमी पड़ रही है तो हम यहाँ जीरो लगा लेंगे और यहाँ डेसिमल लग जाएगा। जब आपका डिवाइड में हो तो डेसिमल लगाने का ये तरीका होता है। जितने जीरो होते हैं नीचे वन के साथ में, आपके नंबर में पीछे से उतने डिजिट छोड़कर डेसिमल लग जाता है। थर्ड पार्ट देखिए, 2.48 को डिवाइड करना है 4 से, तो 2.48 का डेसिमल हटा लेंगे तो ये 248 हो गया। डेसिमल के बाद दो डिजिट है तो यानी कि 100 लगेगा यहाँ पे डिवाइड में। डिवाइड का यहाँ हम मल्टीप्लाई बना लेंगे और 4 बाय वन है ये, इसको हम 1 बाय फोर कर लेंगे। अब 4 से 248 कट रहा है यहाँ पे, इसको हम डिवाइड कर सकते हैं रफ में, यहाँ पे हम रफ में डिवाइड कर लेते हैं इसको। 248 को जब हम 4 से डिवाइड करेंगे, पता कैसे चला मुझे, पीछे के डिजिट से ये 4 से डिवाइड हो जाएगा। 4 सिक्स ज़ार होता है 24 और 8 आया और ये टू ज़ार आ गया है 8, तो 62 पे कट गया ये पूरा। 4 वन ज़ार फोर और यहाँ पे आ गया 62, ऊपर 62 वन ज़ार सिक्सटी टू हो गया और नीचे 100 वन ज़ार ये 100 हो गया। इसे हम डेसिमल फॉर्म में आंसर निकालेंगे तो दो डिजिट छोड़कर डेसिमल लग जाएगा क्योंकि नीचे ये 100 से डिवाइड हो रहा है जिसमें दो डिजिट्स हैं जीरो की, तो ये 62 है और एक दो और यहाँ डेसिमल और ये जीरो। अगला पार्ट देखिए, अगला पार्ट है six five point four divided by six। तो इस 65.4 का डेसिमल हटाएंगे तो 654 हो गया और डिवाइडेड बाय 10 करेंगे क्योंकि डेसिमल के बाद एक डिजिट है। अब यहाँ डिवाइड का मल्टीप्लाई कर लेंगे और सिक्स बाय वन को हम वन बाय सिक्स लिख लेंगे। अब ये जो नंबर है ये सिक्स से कट सकता है, हम चेक कर सकते हैं, इसको डिवाइड कर लेते हैं। अगर ये कट जाएगा तो बहुत अच्छी बात है। सिक्स फाइव फोर सिक्स से डिवाइड करते हैं, सिक्स वन ज़ार सिक्स हो गया, ऊपर से फाइव उतारा, फिर जीरो ज़ार जीरो हो गया, फिर यहाँ फाइव आ गया, ऊपर से फोर उतारा और सिक्स नाइन ज़ार ये फिफ्टी फोर हो गया, पूरा पूरा कट गया ये। सिक्स वन ज़ार सिक्स और जब इसको सिक्स से डिवाइड करेंगे तो वन हंड्रेड नाइन आ गया। अब ऊपर one hundred nine one ज़ार वन हंड्रेड नाइन हो गया और नीचे टेन वन ज़ार टेन हो गया। अब यहाँ इसको हम फ्रैक्शन से डेसिमल बना देंगे। ये 109 है, नीचे 10 से डिवाइड कर रहे हैं तो एक डिजिट पीछे छोड़कर डेसिमल लगा देंगे, ये हो गया 10.9। इसके बाकी के पार्ट्स भी हैं। और फिफ्थ पार्ट देखिए, फिफ्थ पार्ट के अंदर नंबर है 651.2 डिवाइडेड बाय 4। पहला जो डेसिमल नंबर है इसका डेसिमल हटाएंगे, 6512 हो गया, अपॉन में 10 करेंगे क्योंकि डेसिमल के बाद एक डिजिट है। यहाँ डिवाइड को मल्टीप्लाई बना लेंगे और इस फोर बाय वन को वन बाय फोर लिख लेंगे। ये जो वन है ये यहाँ पे हिडन है, जब नीचे कुछ नहीं होता ना तो वन होता है, ये ऑटोमेटिक अंडरस्टूड है। अब 6512 को मैं देख लेता हूँ क्या ये 4 से कट रहा है, तो ट्राई कर लेते हैं, अगर कट जाएगा तो सीधा सीधा हमारा आंसर आ जाएगा। तो 6512 वैसे ये 4 से डिवाइड हो जाएगा, डिविजिबिलिटी रूल लग रहा है इसके अंदर क्योंकि लास्ट के जो दो डिजिट है ये 4 से डिवाइड हो रहे हैं, ऐसे हमको पता भी चल जाता है 4 से ही पूरा डिवाइड हो जाएगा।
तो फोर वन ज़ार फोर हो गया, यहाँ पे टू आ गया, यहाँ फाइव आ गया, फोर एट ज़ार, सॉरी फोर एट ज़ार नहीं, फोर सिक्स पे जाएगा ये, फोर सिक्स ज़ार ट्वेंटी फोर हो गया। और फिर ये एक मिनट दोबारा करता हूँ, यहाँ कुछ मिस्टेक हो रही है। सिक्स फाइव वन टू को फोर से डिवाइड करते हैं, फोर वन ज़ार फोर हो गया, माइनस किया तो टू आ गया, ऊपर से फाइव उतारा, फोर सिक्स ज़ार होता है ट्वेंटी फोर, यहाँ वन आ गया, ऊपर से वन आ गया, फिर फोर टू पे जाएगा, फोर टू ज़ार एट हो गया और माइनस करके यहाँ थ्री आ गया और ऊपर से ये टू आ गया और फोर एट ज़ार होता है थर्टी टू, पूरा कट गया, वन सिक्स टू एट आया है। फोर वन ज़ार फोर और फोर को इससे डिवाइड करेंगे तो आएगा वन सिक्स टू एट। अब ऊपर वन सिक्स टू एट को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन सिक्स टू एट आ गया, नीचे टेन को वन से करेंगे तो टेन आ गया। अब इस टेन को हटाएंगे तो डेसिमल लगा देंगे, तो वन सिक्स टू एट और पीछे से एक डिजिट छोड़कर यहाँ डेसिमल लगा देंगे। डेसिमल का क्वेश्चन है तो आंसर आपको डेसिमल तक ले जाकर सॉल्व करना है। नेक्स्ट पार्ट देखिए, one four point four nine divided by seven, fourteen point four nine का डेसिमल हटाते हैं तो ये फोर्टीन फोर नाइन हो गया और अपॉन में हंड्रेड करेंगे क्योंकि डेसिमल के बाद दो डिजिट हैं। डिवाइड का मल्टीप्लाई बना लेंगे, सेवन अपॉन वन का वन अपॉन सेवन कर लेंगे। अब ये नंबर सेवन से डिवाइड होता हुआ मेरे को दिख रहा है, कर लेते हैं इसको रफ में सेवन से divide. One four four nine divided by seven, seven two ज़ार फोर्टीन होता है, ऊपर से फोर उतारा, ये ज़ीरो पे जाएगा, यहाँ फोर आ गया, ऊपर से नाइन आ गया और ये सेवन पे पूरा चला गया, सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन, तो सेवन वन ज़ार सेवन होता है। इसे जब सेवन से डिवाइड हम कर रहे हैं तो ये आ रहा है टू हंड्रेड सेवन। अब two hundred seven one ज़ार टू हंड्रेड सेवन तो ऊपर हो गया और नीचे हंड्रेड वन ज़ार हंड्रेड हो गया, ये फ्रैक्शन हो गया। अब इसे डेसिमल बना देते हैं, टू हंड्रेड सेवन नीचे हंड्रेड से डिवाइड कर रहे हैं तो पीछे से दो डिजिट छोड़कर डेसिमल लग जाएगा। इसका ला, इसका सेकंड लास्ट पार्ट देखिए, seventh part, three point nine six divided by four, decimal हटाते हैं इसका तो थ्री नाइन सिक्स हो जाएगा और अपॉन में ये हंड्रेड हो जाएगा। डिवाइड का मल्टीप्लाई कर लिया, फोर अपॉन वन का वन अपॉन फोर कर लिया। अब ये फोर से मेरे को कटता हुआ दिख रहा है, इसके जो लास्ट के जो दो डिजिट हैं ये फोर से डिवाइड हो रहे हैं, इसलिए पूरा नंबर भी फोर से डिवाइड हो जाएगा। कर लेते हैं रफ में इसको, थ्री नाइन्टी सिक्स को फोर से डिवाइड करते हैं तो फोर एट ज़ार फोर नाइन ज़ार नाइन पे जा रहा है ये, थर्टी सिक्स माइनस किया तो यहाँ पे थ्री आ गया, फिर ऊपर से सिक्स आ गया, अगेन ये फोर नाइन ज़ार थर्टी सिक्स चला गया।
99 आ गया। तो फोर वन ज़ार फोर, इसको फोर से डिवाइड कर रहे हैं तो 99 आ रहा है। ऊपर ऊपर में 99 वन ज़ार नाइन्टी नाइन हो गया, नीचे हंड्रेड वन ज़ार हंड्रेड हो गया। अब डेसिमल लगा देते हैं, ये 99 हो गया, नीचे दो ज़ीरो है वन के साथ में, तो दो डिजिट छोड़ते हैं पीछे से, एक दो, यहाँ डेसिमल, डेसिमल के आगे कुछ नहीं है तो खाली नहीं छोड़ते हैं, अपने पास से ज़ीरो लगा लेते हैं। ये इसका आंसर हो गया। इसका लास्ट पार्ट देखिए, लास्ट पार्ट है 0.80 डिवाइडेड बाय 5। तो 0.80 का हम डेसिमल हटाते हैं तो ये 80 अपॉन में 100 हो जाएगा, डिवाइड का मल्टीप्लाई कर लेंगे, 5 अपॉन वन को 1 अपॉन फाइव कर लेंगे। अब 80 और 5 कट रहे हैं, 5 वन ज़ार फाइव होता है और इसको 5 से डिवाइड करेंगे तो 16 होता है, 16 फाइव ज़ार होता है 80। अब ऊपर 16 वन ज़ार सिक्सटीन हो गया और नीचे 100 वन ज़ार हंड्रेड हो गया। अब यहाँ डेसिमल लगा देंगे, नंबर है हमारे पास 16, डिवाइड 100 से हो रहा है तो दो प्लेस छोड़कर पीछे से एक दो, इन दो डिजिट को छोड़कर यहाँ डेसिमल लग जाएगा। डेसिमल को अकेला नहीं छोड़ते हैं खाली, तो यहाँ पे जीरो लगा लेंगे, तो 0.16 ये इसका लास्ट पार्ट था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू करते हैं। क्वेश्चन टू के अंदर यहाँ पे डेसिमल नंबर्स दे रखे हैं और इन सभी डेसिमल नंबर्स की डिवाइड करनी है टेन से। तो इसको करने के दो तरीके हैं। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, यहाँ 4.8 डिवाइडेड बाय 10 लिखा हुआ है। पहला तरीका तो ये है कि इस नंबर का हम डेसिमल हटाते हैं तो ये 4 8 हो जाएगा और यहाँ पर डिजिट जो है डेसिमल के बाद एक है ना, तो यानी ये 10 से डिवाइड होएगा। जैसे हमने लास्ट क्वेश्चन किया था सेम उसी तरह से कि हम इसका डेसिमल हटा लेंगे और यहाँ डिवाइड का मल्टीप्लाई बना के अगले नंबर का रेसिप्रोकल कर लेंगे, यानी कि वन अपॉन में ये टेन कर लेंगे इस तरह से। अब यहाँ कट तो कुछ रहा नहीं है, वैसे तो कट रहा है लेकिन टेन हंड्रेड को हम काटेंगे नहीं। ऊपर ऊपर फोर्टी एट हो गया और नीचे टेन टेन ज़ार हंड्रेड हो गया। अब इसमें जब हम डेसिमल लगाएंगे तो क्योंकि नीचे दो जीरो है वन के साथ में, यानी कि ये हंड्रेड है, तो 48 में जो डेसिमल लगेगा पीछे से दो डिजिट छोड़कर लगेगा, यहाँ पे लग जाएगा 0.48 आंसर आ जाएगा। तो ये तो सेम वही तरीका है जो हमने क्वेश्चन नंबर वन में किया है। लेकिन जब आपको डेसिमल नंबर को डिवाइड करना हो टेन से, हंड्रेड से या फिर वन थाउजेंड से, यानी वन के साथ में कोई ज़ीरो लग रहा हो, चाहे एक लग रहा हो, चाहे दो लग रहे हो, चाहे तीन लग रहे हो, तो इतना लंबा मेथड करने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसका सिंपल सा तरीका ये होता है कि जो डिवाइड होता है ना, ये हमारे नंबर की वैल्यू को कम कर देता है, और नंबर की वैल्यू तब कम होती है जब डेसिमल लेफ्ट में मूव करता है। जब डेसिमल लेफ्ट में मूव करता है तो उसकी वैल्यू कम हो जाती है, मल्टीप्लाई में डेसिमल राइट में मूव करता है उसकी वैल्यू ज़्यादा हो जाती है। अब यहाँ भी हम डायरेक्ट आंसर लिख सकते हैं। हम जैसे कि ये देख रहे हैं कि 4.8 है ये, तो नंबर नंबर तो ये 48 है और यहाँ पे लगा हुआ है डेसिमल और इसको डिवाइड करना है 10 से, तो 10 में एक जीरो होता है ना, तो ये डेसिमल एक डिजिट लेफ्ट में चला जाएगा। अभी यहाँ पे है ना, तो अभी यहाँ पे आ जाएगा, तो हमें डायरेक्ट ही आंसर पता चल गया और यहाँ हम जीरो लगा देंगे। तो आप चाहे तो ये पूरा मेथड यूज कर सकते हो अगर आपकी टीचर ऐसे करवाती है, वरना आप डायरेक्ट आंसर इस तरह भी कर सकते हो। आपको इस चीज़ की प्रैक्टिस होनी चाहिए डायरेक्ट की। तो ये क्वेश्चन तो मैंने समझाने के लिए कर दिया, आप इन क्वेश्चन को ऐसे भी प्रैक्टिस कर सकते हो। यहाँ हम डायरेक्ट आंसर लिखेंगे क्योंकि इस कॉन्सेप्ट को आपको समझना है। नंबर देखिए सेकंड पार्ट में 52.5 डिवाइडेड बाय 10 है, तो नंबर इसमें 525 है। यहाँ डेसिमल लगा हुआ है 2 के बाद और 10 से डिवाइड कर रहे हैं तो एक डिजिट डेसिमल लेफ्ट में आ जाएगा, 5.25 हो जाएगा। यानी 52 था पहले यहाँ पे होल नंबर, अब सिर्फ 5 हो गया, तो इसकी वैल्यू कम हो गई ना, 10 गुना कम हो गया ये। अगले पार्ट थोड़ा स्पीड से करेंगे। यहाँ 0.7 डिवाइडेड बाय 10 है, यानी सिर्फ 7 लिखा हुआ है और डेसिमल लगा हुआ है 7 के यहाँ पे, तो इससे एक स्टेप लेफ्ट में मूव करना है, तो एक स्टेप यहाँ पर हमें 0 लिखना पड़ेगा। अभी यहाँ पे है, यहाँ 0 हो गया, यहाँ डेसिमल लगेगा, इसे खाली नहीं छोड़ते हैं तो यहाँ 0 लगा लेंगे, 0.07 हो गया। अगला देखिए 33.1 है, तो ये नंबर है 331, यहाँ पे डेसिमल है, एक स्टेप लेफ्ट में करेंगे तो यहाँ आ जाएगा, 3.31 हो गया। अगला पार्ट देखिए, ये बड़ा सा नंबर लिखा हुआ है 2 7 2 2 और 3, अभी यहाँ पर डेसिमल है, एक स्टेप लेफ्ट में मूव करेगा तो यहाँ आ जाएगा। अगला पार्ट देखिए, यहाँ पे नंबर लिखा हुआ है 56 डिवाइडेड बाय 10 है, तो यहाँ 5 के आगे डेसिमल है, तो एक स्टेप मूव करने के लिए ये जो ज़ीरो है इसको जंप करके यहाँ डेसिमल लग जाएगा, तो एक स्टेप लेफ्ट में मूव किया तो ये आंसर आ गया 0.056। इसके बाद नंबर है यहाँ 3.97 डिवाइडेड बाय 10, तो 397, यहाँ पर डेसिमल है तो लेफ्ट में एक स्टेप मूव होएगा तो यहाँ लग जाएगा और आगे खाली है तो ज़ीरो लगा लेंगे। तो इस तरह से आपको ये डायरेक्ट करने की प्रैक्टिस भी होनी चाहिए। ये सेकंड क्वेश्चन है, इसके बाद थर्ड क्वेश्चन करते हैं, उसमें भी सेम इसी तरह का क्वेश्चन है, बस वहां पे 10 की जगह 100 होगा। अब करते हैं थर्ड पार्ट, इसका थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन पे यहाँ सभी के सभी जो पार्ट्स हैं डेसिमल के नंबर्स हैं, इनको डिवाइड करना है 100 से। तो पहला जो क्वेश्चन है ना, इसे मैं आपको पहले वाले तरीके से एक बार करके दिखा देता हूँ। 2.7 डिवाइडेड बाय 100, यानी डेसिमल हटाकर दिखा देता हूँ। तो 27 अपॉन में 10 हम लिखेंगे, डेसिमल मैंने हटा लिया, फिर डिवाइड का मल्टीप्लाई बना लिया और यहाँ 100 का रेसिप्रोकल करके 1 अपॉन हंड्रेड कर लिया। अब ऊपर 27 हो गया और नीचे ये हो गया है 100 इंटू टेन यानी कि 1000।
अब यहाँ थाउजेंड को हटाकर जब हम डेसिमल लगाएंगे तो तीन डिजिट पीछे से छोड़कर डेसिमल लगाएंगे। अभी हमारे पास सिर्फ 27 है, इसमें सिर्फ दो डिजिट है, एक दो, तीसरी अपने पास से लगाएंगे और यहाँ डेसिमल लगा देंगे। तो ये हो गया 0.027। आप चाहे ऐसे कर सकते हैं या फिर हम डायरेक्ट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे डिवाइड 100 से कर रहे हैं तो जो हमारा डेसिमल है ये दो डिजिट लेफ्ट में शिफ्ट हो जाएगा, तो हम डायरेक्ट करेंगे इन सभी पार्ट्स को भी। यहाँ पे नंबर है 27, अभी डेसिमल है यहाँ 2 के आगे, तो एक डिजिट ये जंप किया और दूसरा डिजिट यहाँ है नहीं तो अपने पास से हम ज़ीरो लगाएंगे और फिर यहाँ डेसिमल लगाएंगे। और डेसिमल खाली नहीं छोड़ते हैं, मतलब यहाँ इसको सोना नहीं छोड़ते हैं तो ज़ीरो लगा लेते हैं, ऐसे करेंगे। सेकंड पार्ट देखिए, यहाँ नंबर है 3, अभी 3 के आगे यहाँ पे डेसिमल लगा हुआ है तो दो प्लेस लेफ्ट में जाना है, तो मैं पहले प्लेस ही बना देता हूँ, एक प्लेस ये, एक प्लेस ये, ये खाली है ना, तो यहाँ हम अपने पास से ज़ीरो लगाएंगे और फिर यहाँ डेसिमल लगा देंगे। डेसिमल अकेला नहीं छोड़ते तो ज़ीरो लगा लेते हैं। तो इसकी प्रैक्टिस आपको आनी चाहिए कि डायरेक्ट 100 से डिवाइड कर दें, 10 से या 1000 से, तो आंसर क्या आ जाता है। थर्ड पार्ट देखिए, 0.78 को डिवाइड 100 से करना है, तो नंबर है हमारे पास 78 और यहाँ डेसिमल लगा हुआ है 7 के आगे, तो 7 के आगे लगा है तो यहाँ से दो प्लेस जंप करनी होंगी, दो डिजिट्स। अब यहाँ तो दो डिजिट कोई है नहीं, तो इन दोनों की जगह पे हम 0 और 0 लगाएंगे और यहाँ डेसिमल लगा लेंगे और ये 0 लगा दिया, ये इसका आंसर हो गया। अगला पार्ट देखिए, 432.6 डिवाइडेड बाय 100, तो नंबर है हमारे पास 4326, डेसिमल है 2 के यहाँ पर, तो लेफ्ट में एक प्लेस और ये दूसरी प्लेस, यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा, ये दो प्लेस जंप कर दिया लेफ्ट में, 4.326 इसका आंसर आ गया। फिफ्थ पार्ट देखिए, 23.6, तो नंबर है 236, डेसिमल है यहाँ पर, तो लेफ्ट में एक प्लेस ये हो गई, दो प्लेस ये हो गई, यहाँ डेसिमल लग जाएगा और ये हमने जीरो लगा दिया। अगला पार्ट देखिए, 98.53 डिवाइडेड बाय 100, नंबर लिख रहे हैं पहले 9853, यहाँ पे डेसिमल है, 100 से डिवाइड कर रहे हैं तो ये एक प्लेस, ये दो प्लेस, यहाँ डेसिमल लग जाएगा और ये हमने जीरो लगा दिया, ये इसका आंसर हो गया। ये मैंने क्वेश्चन नंबर 3 किया। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर सभी डेसिमल नंबर्स को डिवाइड करना है 1000 से। तो 1000 से करने के लिए 1000 में क्योंकि तीन जीरो होती हैं तो जो डेसिमल है ये तीन प्लेस लेफ्ट में चला जाएगा। तो अगर मैं इसका यहाँ डायरेक्ट आंसर लिखता हूं तो ये नंबर है 79 और डेसिमल है यहाँ पे, मेरे को लेफ्ट में तीन प्लेस जंप कराना है, तो एक प्लेस तो 7 ही हो गया, एक डिजिट तो 7 हो गया, ये दूसरा और ये तीसरा, यहाँ पे कुछ है नहीं तो अपने पास से हम ज़ीरो लगा लेंगे और यहाँ भी ज़ीरो लगा लेंगे और यहाँ पे डेसिमल को लगा के दिखा देंगे। ये खाली पड़ा हुआ है जगह तो यहाँ ज़ीरो लगा देंगे। तो ये तो लिख दिया मैंने डायरेक्ट आंसर। हो सकता है आपकी टीचर इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करवाना चाहे, जैसे हमने लास्ट में किया है, वो तरीका भी दिखा देता हूँ। 7.9 डिवाइडेड बाय 1000, पहले इसको हम फ्रैक्शन नंबर बनाएंगे तो ये हो गया 79 और डेसिमल के बाद एक डिजिट है तो यहाँ हम 10 से डिवाइड करेंगे। अब डिवाइड का मल्टीप्लाई कर लिया, 1000 का रेसिप्रोकल 1 अपॉन में 1000 कर लिया। ऊपर देखिए 79 वन ज़ार सेवेंटी नाइन हो गया, नीचे हंड्रेड को सॉरी थाउजेंड को 10 से करेंगे मल्टीप्लाई तो ये 10,000 हो गया। अब यहाँ चार जीरो आ गई हैं तो यानी 79 में पीछे से चार डिजिट छोड़ेंगे, एक दो तीन चार, और यहाँ डेसिमल लगा देंगे। तो देखिए आपका भी वही आंसर आया है इस मेथड से और इस मेथड से भी। हम इससे करेंगे क्योंकि हमें इसकी प्रैक्टिस होनी चाहिए डायरेक्ट कॉन्सेप्ट के थ्रू। सेकंड पार्ट देखिए, नंबर है 263, यहाँ पे डेसिमल लगा हुआ है, तीन प्लेस छोड़ दिए लेफ्ट में, एक दो, तीसरे की कमी है तो जीरो लगा लेंगे, ये डेसिमल और ये जीरो। नेक्स्ट पार्ट देखिए, 38.53 डिवाइडेड बाय 1000, नंबर है 3853, यहाँ पे डेसिमल है, लेफ्ट में चलना है, एक प्लेस दो प्लेस और ये तीसरी प्लेस में जीरो अपने पास से लगा लिया, यहाँ डेसिमल प्लेस कर दिया और ये जीरो। नेक्स्ट पार्ट देखिए, 128.9 डिवाइडेड बाय 1000, तो 128 और ये 9 हो गया। यहाँ पे डेसिमल अभी है फिलहाल, तीन प्लेस इधर जाएगा तो एक प्लेस दो प्लेस तीन प्लेस लेफ्ट में चला गया, यहाँ डेसिमल प्लेस कर दिया और ये जीरो लगा दिया अपने पास से। अगला पार्ट देखिए, 0.5 डिवाइडेड बाय 1000, नंबर है 5 और यहाँ पर डेसिमल है फिलहाल, तो इससे तीन प्लेस इधर जाएगा, एक प्लेस दो प्लेस तीन प्लेस, इन तीनों प्लेस में हम जीरो लगा देंगे अपने पास से और यहाँ पर डेसिमल प्लेस करके दिखा देंगे और यहाँ पे जीरो लगा देंगे। ये इसका लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन 4 था ये। इसके बाद करते हैं क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन 5 देखिए, यहाँ पे डिवीजन ही करनी है। यहाँ पे फर्स्ट पार्ट में दिया हुआ है 7 डिवाइडेड बाय 3.5। अब इन्हें हम बिल्कुल ऐसे ही करेंगे जैसे हमने क्वेश्चन नंबर 1 किया था। पहला नंबर यहाँ 7 है तो इसे हम 7 एज it is रख लेंगे और ये डिवाइड का डिवाइड और ये जो डेसिमल नंबर है इसे मैं फ्रैक्शन में चेंज कर लूंगा तो ये 35 बाय 10 हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे डेसिमल के बाद एक डिजिट है। अब नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या करूँगा, ये 7 है, यहाँ डिवाइड का मल्टीप्लाई बना लूंगा और अगले वाले फ्रैक्शन का मैं उल्टा कर दूंगा यानी कि रेसिप्रोकल, तो ये हो जाएगा 10 बाय 35।
अब मल्टीप्लाई सिंपल ऐसी करनी है जैसे हम फ्रैक्शंस की मल्टीप्लाई करते हैं। ऊपर नीचे अगर कोई नंबर कट रहा है तो काट लेते हैं। यहाँ पे सेवन थर्टी फाइव कट रहे हैं, सेवन वन ज़ार सेवन और सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव। ऊपर टेन वन ज़ार टेन हो गया और नीचे ये फाइव हो गया। टेन को फाइव से डिवाइड करेंगे तो टू आ गया, तो इसका आंसर आ गया है टू। सेकेंड पार्ट देखिए, थर्टी सिक्स को डिवाइड करना है जीरो पॉइंट टू से, तो थर्टी सिक्स एज it is रखेंगे, डिवाइड का डिवाइड, इसे हम फ्रैक्शन बना लेते हैं, ये टू बाय टेन हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में ये thirty six as it is, अब यहाँ डिवाइड का हम मल्टीप्लाई कर लेंगे और इस फ्रैक्शन को उल्टा कर देंगे, ये हो जाएगा टेन बाय टू। अब टू से थर्टी सिक्स कट रहा है, टू वन ज़ार टू हो गया और ये डिवाइड करेंगे तो एटीन पे जाएगा। ऊपर एटीन इंटू टेन वन हंड्रेड एट्टी हो गया और नीचे वन वन ज़ार वन, वन लिखने की ज़रूरत नहीं है, इसका आंसर आ गया है वन हंड्रेड एट्टी। थर्ड पार्ट देखिए, थ्री पॉइंट टू फाइव को डिवाइड करना है जीरो पॉइंट फाइव से, तो दोनों के पहले मैं डेसिमल हटा लेता हूँ। यहाँ पे थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, डिवाइडेड बाय हो जाएगा हंड्रेड, क्योंकि डेसिमल के बाद दो डिजिट है तो वन के साथ में दो zero. Divide as it is, ये फाइव हो जाएगा और यहाँ पे डिवाइडेड बाय टेन हो जाएगा। अब नेक्स्ट स्टेप में इसे मैं मल्टीप्लाई की फॉर्म में बना लेता हूँ, three hundred twenty five by hundred, divide का मल्टीप्लाई और ये उल्टा हो जाएगा टेन अपॉन में फाइव। अब यहाँ ज़ीरो से ज़ीरो कट रहा है, ये एक ज़ीरो ऊपर का इस नीचे वाले एक ज़ीरो से कट गया। यहाँ पीछे फाइव है, यहाँ भी पीछे फाइव है, यानी ये दोनों फाइव से डिवाइड हो जाएंगे। इसे फाइव से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, इसको फाइव से डिवाइड कर लेते हैं हम रफ में। वैसे तो आप डिवाइड खुद भी कर सकते हो, लेकिन फिर भी मैं करके दिखाई देता हूँ। थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को फाइव से डिवाइड करेंगे तो थ्री फाइव सिक्स ज़ार थर्टी हो गया और ये टू और यहाँ से फाइव आ गया और फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, तो पूरा पूरा कट गया, ये कट कर यहाँ सिक्सटी फाइव आ गया। अब ऊपर में सिक्सटी फाइव, ये तो ख़त्म ही हो गया टेन, ऊपर सिक्सटी फाइव हो गया और नीचे ये टेन है, तो हम लिखेंगे सिक्सटी फाइव बाय टेन। अब इस फ्रैक्शन को हम डेसिमल फॉर्म में बनाएंगे तो एक ज़ीरो की वजह से पीछे से एक डिजिट छोड़कर डेसिमल लग जाएगा, ये बन गया सिक्स पॉइंट फाइव। ये इसके तीन पार्ट थे। इसके बाद करते हैं इसका फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट के अंदर जो नंबर दिया हुआ है आपको thirty point nine four divided by zero point seven. सबसे पहला स्टेप, इनके डेसिमल फॉर्म को फ्रैक्शन फॉर्म बना लेते हैं। थ्री ज़ीरो नाइन फोर अपॉन में ये हंड्रेड हो जाएगा क्योंकि डेसिमल के बाद दो डिजिट हैं। डिवाइड का डिवाइड यहाँ सेवन बाय टेन हो जाएगा। थ्री ज़ीरो नाइन फोर अपॉन में वन हंड्रेड, अब यहाँ डिवाइड का मल्टीप्लाई और ये टेन अपॉन में सेवन हो जाएगा। यहाँ भी टेन और हंड्रेड कट रहे हैं, ये एक ज़ीरो से इसका ये एक ज़ीरो कट गया और उसके बाद में नंबर यहाँ पे सेवन और ये थ्री ज़ीरो नाइन फोर है, तो मैं ट्राई करता हूँ कि क्या ये सेवन से पूरा डिवाइड हो रहा है, होना चाहिए, क्योंकि जानबूझकर क्वेश्चन इसी तरह के आते हैं ताकि आसान से सिंप्लीफाई हो जाए। सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट होता है, यहाँ पे टू आ गया, ये नाइन आ गया, फिर सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट होता है, यहाँ वन आ गया, फिर ये फोर आ गया और सेवन टू ज़ार होता है फोर्टीन। तो ये पूरा डिवाइड हो गया है सेवन से। सेवन वन ज़ार सेवन हो गया, इसे सेवन से डिवाइड करेंगे तो फोर फोर टू आ गया, फोर फोर टू। अब ऊपर फोर फोर टू ही बचा है सिर्फ, तो फोर फोर टू लिख देंगे और नीचे टेन बच गया है ये, और ये वन, टेन वन ज़ार टेन हो गया। और अब डेसिमल लगा देंगे तो फोर फोर टू, नीचे एक ज़ीरो है तो पीछे से एक डिजिट छोड़कर यहाँ डेसिमल लग गया, फोर्टी फोर पॉइंट टू इसका आंसर आ गया। अगला पार्ट देखिए, अगले पार्ट के अंदर डिवाइड करना है ज़ीरो पॉइंट फाइव को ज़ीरो पॉइंट टू फाइव से, तो इसको हटाएंगे डेसिमल को तो ये फाइव अपॉन टेन हो गया, डिवाइड एज it is, इसका डेसिमल हटाएंगे तो ट्वेंटी फाइव अपॉन में ये हंड्रेड हो जाएगा। ये five upon ten as it is रहेगा, यहाँ डिवाइड का मल्टीप्लाई कर लेंगे और ये अगला फ्रैक्शन उल्टा हो जाएगा हंड्रेड अपॉन में ट्वेंटी फाइव। अब फाइव ट्वेंटी फाइव कट रहे हैं, फाइव वन ज़ार फाइव होता है और फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव होता है। अब यहाँ पे एक ज़ीरो इस एक ज़ीरो से भी कट रहा है तो ये एक ज़ीरो इस ज़ीरो से काट दिया, तो ऊपर में टेन वन ज़ार टेन हो गया और नीचे यहाँ पे सिर्फ फाइव बचा है, ten upon five, ten upon five two होता है, डिवाइड करने पर टू आ गया। सिक्स्थ पार्ट देखिए, seven point seven five divide by zero point two five, पहले डेसिमल हटाएंगे तो सेवन सेवन फाइव अपॉन में ये हंड्रेड हो जाएगा, डिवाइड एज it is, इसका डेसिमल हटाएंगे तो ट्वेंटी फाइव अपॉन में हंड्रेड हो जाएगा। ये सेम टू सेम रखेंगे पहला वाला फ्रैक्शन और यहाँ डिवाइड का मल्टीप्लाई करके अगला फ्रैक्शन उल्टा हो जाएगा वन हंड्रेड अपॉन में ट्वेंटी फाइव। ये हंड्रेड हंड्रेड पूरा पूरा कट गया, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव है और क्योंकि यहाँ पे पीछे सेवेंटी फाइव है तो ये भी ट्वेंटी फाइव से पूरा डिवाइड हो जाएगा। मैं इसको ट्वेंटी फाइव से पूरा डिवाइड कर लेता हूँ रफ के अंदर, आप भी देखना इसको, वैसे डिवाइड आपको खुद करनी चाहिए लेकिन फिर भी मैं करके दिखा देता हूँ। ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ार होता है सेवेंटी फाइव, यहाँ टू आ गया और ये फाइव आ गया और ट्वेंटी फाइव वन ज़ार होता है ट्वेंटी फाइव, पूरा चला गया ये, तो ट्वेंटी फाइव वन ज़ार ट्वेंटी फाइव और इसको ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करेंगे तो थर्टी वन आ गया। अब ऊपर में सिर्फ थर्टी वन है और नीचे ये वन है, तो इसका आंसर ही थर्टी वन आ गया है, इसका आंसर हो गया है थर्टी वन। सिक्स्थ पार्ट था, इसके बाद करते हैं इसका सेवन्थ, एट्थ और नाइन्थ पार्ट। सेवन्थ पार्ट के अंदर सेवेंटी सिक्स पॉइंट फाइव को डिवाइड करना है ज़ीरो पॉइंट वन फाइव से। पहले डेसिमल हटाएंगे हम दोनों नंबरों का, तो इसका डेसिमल हटाएंगे तो यहाँ पे नीचे टेन लगेगा, डिवाइड एज it is, ये फिफ्टीन लिखा हुआ है, इसका डेसिमल हटाएंगे तो नीचे हंड्रेड लगाएंगे। अब सेवन सिक्स फाइव अपॉन में टेन, डिवाइड को हम मल्टीप्लाई बना लेंगे, इसको इन्वर्स कर लेंगे, हंड्रेड अपॉन में फिफ्टीन। यहाँ एक ज़ीरो इस एक ज़ीरो से कट गया और ये पीछे फिफ्टीन लिखा हुआ है, यानी यहाँ फाइव है और यहाँ पे भी ये फाइव है, तो ये दोनों फाइव से भी डिवाइड हो जाएंगे। मैं यही ट्राई कर लेता हूँ कि क्या ये फिफ्टीन से डिवाइड हो जाएगा, तो मैं इसे फिफ्टीन से डिवाइड करके चेक कर लेता हूँ। ये जो सेवन सिक्स फाइव है इसे फिफ्टीन से डिवाइड करके ट्राई करते हैं, तो फिफ्टीन फाइव ज़ार होता है सेवेंटी फाइव, ये वन आ गया और ऊपर से फाइव आ गया और फिफ्टीन वन ज़ार फिफ्टीन हो गया, तो पूरा पूरा कट गया ये। तो फिफ्टीन वन ज़ार फिफ्टीन हो गया और इसे फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे तो ये फिफ्टी वन हो गया। ऊपर में फिफ्टी वन इंटू में टेन है तो ये फाइव हंड्रेड टेन तो ऊपर में आ गया और नीचे ये ज़ीरो ख़त्म हो गया और ये फिफ्टीन पूरा ही ख़त्म हो गया, तो फाइनल आंसर इसका फाइव हंड्रेड टेन आ गया। आगे देखिए thirty seven point eight divide by one point four, सबसे पहले डेसिमल हटाएंगे तो थ्री सेवन एट हो जाएगा और अपॉन में टेन लगेगा क्योंकि डेसिमल के बाद एक डिजिट है। डिवाइड एज it is ये फोर्टीन हो जाएगा और नीचे इसी तरह यहाँ भी टेन लग जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में हम इसे मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में बना लेंगे, three seventy eight by ten into में टेन अपॉन में फोर्टीन, टेन से टेन पूरा कट गया, ये थ्री सेवेंटी एट है और डिवाइडेड बाय यहाँ पे फोर्टीन है, तो मैं ट्राई करता हूँ कि क्या ये थ्री सेवेंटी एट फोर्टीन से पूरा डिवाइड हो जाएगा। Three seventy eight divide by fourteen, fourteen to ज़ार होता है ट्वेंटी एट, तो फोर्टीन टू ज़ार ट्वेंटी एट हो गया। ये माइनस करने पर यहाँ नाइन आएगा, सेवनटीन में से एट माइनस करेंगे नाइन आ गया और ऊपर से ये एट आ गया, तो फोर्टीन के टेबल में नाइन्टी एट आता है, फोर्टीन के टेबल में आता है फोर्टीन सेवन ज़ार होता है नाइन्टी एट, तो ये पूरा कट गया फोर्टीन से। यहाँ फोर्टीन वन ज़ार फोर्टीन हो गया और यहाँ पे कटने के बाद फोर्टीन से डिवाइड होने के बाद थ्री सेवेंटी एट ट्वेंटी सेवन आ गया। अब ऊपर में ट्वेंटी सेवन इंटू यहाँ कुछ नहीं है और यहाँ पे टेन भी ख़त्म फोर्टीन भी ख़त्म, तो फाइनल आंसर इसका ट्वेंटी सेवन ही आ गया है। इसका लास्ट पार्ट देखिए, टू पॉइंट सेवन थ्री इंटू में वन पॉइंट थ्री, डेसिमल हटाते हैं तो टू सेवन थ्री और डिजिट के पॉइंट के बाद दो डिजिट हैं तो वन के सामने यहाँ दो जीरो यानी कि हंड्रेड से डिवाइड होगा, डिवाइडेड बाय ये वन थ्री थर्टीन हो गया, डेसिमल हटाया तो नीचे एक ज़ीरो लग गया। नेक्स्ट स्टेप में इसे मल्टीप्लाई फॉर्म में बना लेंगे, टू सेवेंटी थ्री अपॉन में हंड्रेड, डिवाइड का मल्टीप्लाई हो गया और thirteen by ten, ten by thirteen हो गया। यहाँ ये एक ज़ीरो इस एक ज़ीरो से कट गया। अब ये टू सेवेंटी थ्री और नीचे में ये नंबर थर्टीन है, तो ट्राई करते हैं कि क्या ये थर्टीन से पूरा डिवाइड हो जाएगा, तो चेक कर लेते हैं। ये टू सेवेंटी थ्री है डिवाइडेड बाय थर्टीन, थर्टीन टू ज़ार होता है ट्वेंटी सिक्स, ये वन आ गया और ये ऊपर से थ्री आ गया, थर्टीन वन ज़ार होता है थर्टीन, ये पूरा कट गया, तो थर्टीन वन ज़ार थर्टीन और इसको जब 13 से डिवाइड करेंगे तो ये 21 हो गया। अब ऊपर 21 इंटू में यहाँ कुछ भी नहीं है तो ऊपर 21 हो गया, नीचे यहाँ 10 और ये 1, 10 वन ज़ार टेन हो गया, 21 बाई टेन है, डेसिमल लगाएंगे, नीचे एक ज़ीरो है तो इसमें पीछे से एक डिजिट छोड़कर यहाँ डेसिमल लग जाएगा। इसका आंसर हो गया है 2.1। तो इस क्वेश्चन नंबर 5 का लास्ट पार्ट था। इसके बाद एक क्वेश्चन और बचा है, क्वेश्चन नंबर 6, अब उसको करते हैं। क्वेश्चन 6 देखिए क्या कहता है, ये एक वर्ड प्रॉब्लम है। A vehicle covers a distance of 43.2 kilometers in 2.4 liters. एक गाड़ी है वो जो है 2.4 लीटर पेट्रोल के अंदर ये डिस्टेंस कवर करती है 43.2। How much distance will it cover in 1 litre of petrol? तो बताइए एक लीटर पेट्रोल के अंदर ये कितना डिस्टेंस कवर करेगी। अब जब हमें ज़्यादा का दिया होता है और हमको 1 का फाइंड करना होता है तो ये यूनिटरी मेथड बोलते हैं इसको, आप फोर्थ फिफ्थ में भी कर चुके हैं। तो ये एक डिवाइड का क्वेश्चन बन जाता है, तो यहाँ पे डिवाइड होगी इनकी। लैंग्वेज का क्वेश्चन है तो लैंग्वेज ज़रूर लिखेंगे। हमें यहाँ पे फाइंड करना है डिस्टेंस, तो डिस्टेंस को तो रखेंगे हम इज इक्वल टू के राइट साइड में। ये ध्यान देना लैंग्वेज में लिखते वक्त इसमें क्या ध्यान देना होता है। डिस्टेंस हम राइट में रखेंगे और पेट्रोल हमें दोनों जगह पे दिया हुआ है तो पेट्रोल को रखेंगे हम यहाँ पर लेफ्ट साइड में। अब लैंग्वेज बनाते हैं, तो distance covered in 2.4 litre petrol ये इतना है, तो यही बात हम यहाँ पे लिखेंगे कि distance covered in 2.4 litre petrol, ये जो डिस्टेंस है ये है 43.2 किलोमीटर। हमें फाइंड करना है एक लीटर का, तो सेम लैंग्वेज रहेगी, distance covered in 1 litre petrol is equal to 43.2 kilometre को हम डिवाइड करेंगे यहाँ 2.4 से, तो ये 2.4 यहाँ पे आ जाएगा। तो बन गया ये डिवाइड का क्वेश्चन। अब सेम जैसे हमने पीछे डिवाइड किए वैसे यहाँ भी हम डिवाइड करेंगे। तो ये जो डेसिमल है इसको हम हटा लेते हैं पहले, 43.2 का डेसिमल हटाएंगे तो ये अपॉन में 10 लग जाएगा। डिवाइड का डिवाइड एज it is रखा पहले मैंने, 2.4 का डेसिमल हटाएंगे तो 24 बाई 10 हो गया। अब इसको हम मल्टीप्लाई का क्वेश्चन बना लेंगे, 432 अपॉन में 10 हो गया, डिवाइड से मल्टीप्लाई बना लेंगे और ये उल्टा कर देंगे 10 अपॉन में 24। यहाँ 10 से ये 10 पूरा पूरा कट गया, मेरे को दो नंबर दिख रहे हैं 432 और यहाँ अपॉन में 24 है, यानी इसकी 24 से डिवाइड करनी है, तो इसको डिवाइड कर लेते हैं हम यहाँ पर 432 डिवाइडेड बाय 24। अब 24 वन ज़ार ट्वेंटी फोर होता है, 24 टू ज़ार फोर्टी एट होता है, तो वो तो ज़्यादा हो रहा है, यानी 1 पे ही जाएगा। 24 वन ज़ार ट्वेंटी फोर हो गया, माइनस करेंगे तो यहाँ पर ये 13 में से 4 जाएगा तो 9 आ गया, 3 में से 2 गया तो 1 आ गया, और ये 2 ऊपर से उतर गया, 192 हो गया। अब 24 एट हज़ार होता है 192, ये पूरा पूरा चला गया, तो यहाँ आंसर आ गया है 18। और ये जो 18 आया है ये हमारा डिस्टेंस है, यानी कि ये किलोमीटर है, तो ये किलोमीटर है, ये इसका आंसर हो गया। तो 1 लीटर पेट्रोल में 18 किलोमीटर गाड़ी चलेगी। ये इस एक्सरसाइज 2.5 का क्वेश्चन नंबर 6 था, ये लास्ट क्वेश्चन था। इसके साथ ही एक्सरसाइज खत्म हो जाती है।